नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से Self Study के इस चैनल में। और आज की जो खबर है, जैसा कि आप पढ़ सकते हैं कि आज की जो खबर है, चाइनीज युआन और Russian Ruble दोनों मिलकर American Dollar के खिलाफ खड़े हो गए हैं। अब American Dollar के खिलाफ कैसे खड़े हो गए हैं और ये कैसे हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सही है, इन सब चीजों को हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो बने रहिए हमारे साथ, हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। एक न्यूज आई है, न्यूज के अकॉर्डिंग बताया गया है कि रूस और चाइना, रूस और चाइना क्या कर रहे हैं, ये दोनों देश जो हैं इन्होंने एक एग्रीमेंट किया है और एग्रीमेंट के तहत ये जो है वो डॉलर का यूज कम करते जा रहे हैं अपने अपने देशों के अंदर। यानी कि इन दोनों ने अपने जो यहाँ पर व्यापार है, आपस में जो व्यापार है जो डॉलर में हुआ करता था कभी, उसे आज की डेट में 46% पर लेकर आ गए हैं। यानी मान लो कि कभी ये 100 डॉलर का यूज किया करते थे, आज अब 46 डॉलर का ही यूज करने लगे हैं। क्यों इतना इंपॉर्टेंट है डॉलर, क्यों हम आज इस चीज को पढ़ रहे हैं, ये सब चीजें आज की इस वीडियो में बिल्कुल बारीकी से हम डिस्कस करने वाले हैं। फिलहाल सबसे पहले तो आपके दिमाग में यही आई होगी बात कि सर आपको कैसे पता कि चाइना और रशिया ने जो है डॉलर का यूज कम कर दिया है। तो एक कंपनी है, कंपनी का एक कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है निकी, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है Nikkei Asia review. Nikkei Asia review. इसने क्या किया है, इसने रशिया सेंट्रल bank और फेडरल कस्टम सर्विस से ये जानकारी उठाई है, जो आपके सामने ये जो चार्ट नजर आ रहा है, यहां से आप पता कर पाओगे ये इन्होंने एक जानकारी उठाई है और इन्होंने बताया है कि कभी 2015 के अंदर, 2015 के अंदर जब रशिया और चाइना का जो व्यापार होता था वो 90% जो था वो डॉलर में हुआ करता था। किसमें हुआ करता था? वो डॉलर में हुआ करता था। लेकिन आज की डेट में आप देखो तो वो करीबन करीबन इन्होंने हाफ कर दिया, यानी 46% डॉलर में आ गए हैं वो, 46% वो डॉलर में आ गए। सर ये चीज पढ़ क्यों रहे हैं, डॉलर का महत्व क्या है, इससे क्या असर पड़ने वाला है? ये असर तो पड़ेगा ना, आप देखते जाओ वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इससे असर क्या पड़ने वाला है। थोड़ी सी आपको नॉलेज मैं दे दूं कि क्या हुआ है। इन्होंने एक एग्रीमेंट किया है, उस एग्रीमेंट के तहत इन्होंने क्या का, क्या किया, क्या काम किया है कि 46% जो है इन्होंने ये डॉलर के अंदर व्यापार किया, 46% इन्होंने डॉलर के अंदर व्यापार किया, 30% इन्होंने यूरो के अंदर व्यापार किया। किसके अंदर व्यापार किया? यूरो के अंदर व्यापार किया। और बच गया जो 24%, ये इन्होंने अपनी लोकल, ये अपनी लोकल करेंसी के अंदर व्यापार किया। लोकल करेंसी बोले तो रशिया की जो रूबल है, रशिया की जो रूबल है और चीन की जो, क्या हो गया इसको, हाँ, चीन की जो युआन है, चीन की जो युआन है उसके अंदर इन्होंने व्यापार किया। इन्होंने कहा भाई साहब हम क्यों दूसरे की करेंसी के ऊपर डिपेंड रहें, क्यों ना हम आपस में एक दूसरे देश के साथ अपनी लोकल करेंसी के अंदर ही व्यापार कर ले। मतलब आप हमसे रूबल में सामान ले लो, मतलब ये रशिया वालों ने बोला आप हमसे रूबल में सामान ले लो, हम आपसे युआन में सामान ले लेंगे। क्लियर हुई चीज। अब इस चीज का क्या इफेक्ट पड़ता है, क्या इसका असर पड़ा है, इस चीज को मैं आपको बता देता हूं कि 2015 में जब उनका 90% व्यापार हुआ करता था, 2015 में कितना हुआ था, 90% व्यापार हुआ था, आज की डेट में वो कितना हो गया, 46%। अब इनसे पूछा गया तो ये क्या कर रहे हो भाई साहब कि तुम्हारा ये तुम डॉलर में व्यापार नहीं कर रहे हो, ये डॉलर कहाँ जा रहा है, क्या हुआ इस चीज का। जब इनसे पूछा गया तो इन दोनों ने कहा कि भाई साहब हम ना अब ये डी डॉलराइजेशन डी डॉलराइजेशन खेल रहे हैं। डी डॉलराइजेशन का मतलब है कि हमारे देश में से आपका जो डॉलर है वो हम खत्म कर रहे हैं। इनसे जब पूछा गया कि क्या कर रहे हो, कहा कि हम डी डॉलराइजेशन कर रहे हैं। अब थोड़ा सा डॉलर के बारे में डिस्कस कर लें। अब काफी सारे विद्यार्थी अब ये तो इच्छुक होंगे कि ये डॉलर क्या है, ये डॉलर के अंदर इतना जो है इतना व्यापार क्यों हो रहा है, डॉलर को इतनी मान्यता क्यों दी जाती है। तो इसके पीछे जो फैक्ट है वो थोड़े से आपके सामने रखना चाहूंगा और आप जानकर हैरान हो जाओगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो पहले मैं बता दूं कि पूरी दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर जो करेंसी जो यूज होती है वो 85 टाइप्स की करेंसी यूज होती है। यानी कि जैसे हो गया युआन हो गया, रूबल हो गया, रुपया हो गया, तो ये सारी करेंसी या डॉलर हो गया, जितनी भी ये करेंसी हैं टोटल एक सौ पिचासी करेंसी यूज, यूज होती है। 193 देश हैं जो यूएन में रजिस्टर हैं, जो यूएन के अंदर रजिस्टर है उसके अंदर 193 डेज हैं, 193 डेज में 185 टाइप्स ऑफ करेंसीज चलती हैं। क्लियर। अब डॉलर की बात करें तो देशों में जो देशों के जो प्रमुख देश होते हैं, प्रमुख bank होते हैं, फॉर एग्जांपल कि भारत का rbi हो गया, ठीक है, ऐसे ही रशिया का जो हमने पढ़ा रशियन सेंट्रल bank हो गया, या चीन का जो चाइनीज सेंट्रल bank वहां के होते हैं, जितने भी अपने अपने देश, किसी किसी देश के जो उनके प्रमुख जो देश होते हैं वहां के जो सेंट्रल bank का जो प्रमुख देश है उनके अंदर 64% जो है वो डॉलर होता है। कितना परसेंट? 64%। और बताऊं एक और फैक्ट, एक और फैक्ट सुनो, 85%, 85% व्यापार, 85% व्यापार यानी कि ग्लोबल ट्रेड, ग्लोबल ट्रेड जो है वो डॉलर के अंदर किया जाता है। 85% जो है डॉलर के अंदर व्यापार किया जाता है। अगली चीज कि पूरी दुनिया में डॉलर कितना यूज किया जाता है, अमेरिका को अगर हम हटा दें, यानी अमेरिका अगर इस पूरी दुनिया में से अगर अमेरिका को हटा दें, बाकी जो दुनिया बच गई अमेरिका के अलावा उसमें डॉलर कितना यूज किया जाता है, 65%। यानी अमेरिका में से अमेरिका जो है वो सिर्फ और सिर्फ 35% डॉलर यूज कर रहा है और उसके बाहर, अमेरिका के बाहर जो है उसका डॉलर 65% यूज में आ रहा है, यानी अपना 35% में काम चला पा रहे हो। देख रहे हो इतना ऐसे ही नहीं बना वो आ, सुपर पावर ऐसे नहीं बन गया अमेरिका।
और, और सुनो, 39%, 39% जो कर्ज जो बांटा जाता है, फॉर एग्जांपल कि हमारा देश किसी देश दूसरे देश को कर्ज देता है, यानी भारत ने नेपाल को, भूटान को, बांग्लादेश को, श्रीलंका को जो भी कर्ज दिया, या किसी और देश ने किसी दूसरे देश को कर्ज दिया, वो 39% जो कर्ज है वो डॉलर के अंदर दिया जाता है। अब आप पूछोगे सर ये डॉलर इतना इंपॉर्टेंट कब से हो गया, इसकी कुछ डिटेल तो बताइए। तो इसकी डिटेल ये है कि ये बात है 1914 की, ये बात है 1914 की जब वर्ल्ड वॉर वन स्टार्ट हुआ। ये जितने भी जो वर्ल्ड वॉर हुए ना, यानी दो जो वर्ल्ड वॉर हुए हैं, ये जितने भी दो महायुद्ध हुए हैं, इनका कारण ही अमेरिका है। इस ये सब के सब, ये दोनों के दोनों जो युद्ध हैं, यानी एक तरीके से समझ लो जितनी भी लड़ाइयाँ होती है ना, ये अमेरिका अपने लिए ही कराता है और यहाँ पर हथियार भेजता है और अपने आप को मजबूत कराने के लिए करता है। जो वर्ल्ड वॉर वन हुआ 1914 से 1918 तक जो चला, उसके अंदर क्या हुआ, आपको पता है कि ये फाइनेंशियल, फाइनेंसर बन के आया था अमेरिका। ये अंकल सैम जो है वो फाइनेंसर बन के आया था, इन्होंने सबको फाइनेंस किया था, हथियार प्रोवाइड करवाए थे, रुपया, मतलब रुपया क्या करेंसी जो अपनी पैसे जो खत्म हो गए थे वो उनको प्रोवाइड करवाया था। और जब ये जीत गए तो ये सबसे बड़ा फाइनेंसर था, तो इसने क्या मांगा, इसने मांगा जो हार गए थे, फॉर एग्जाम्पल कि आप जब लड़ते हो किसी से, आप लड़ते हो कि आप दो दोस्त आपस में लड़े या दो दुश्मन जो भी आपस में लड़े, और जब आप जीत जाते हो और दूसरे हारने वाले से आप कुछ ना कुछ तो शर्त रखते हो कि तुझे भुगतान के रूप में मुझे ये देना पड़ेगा, और वो देता भी है। तो इसने भुगतान के रूप में क्या कहा कि बाकी देशों से कि आप मुझे ना गोल्ड दे दो, गोल्ड मांगा इसने। तो बाकी दे, देशों ने जो हार गए थे उन्होंने कहा चलो ठीक है भाई साहब आप गोल्ड ले लो। फिर टाइम आता है वर्ल्ड वॉर टू का, 1940, 1939 से स्टार्ट होता है और 1945 तक जो चलता है। इसके अंदर क्या हुआ, इसके अंदर ये हुआ कि भाई अब लड़ते लड़ते ऐसे हालात बीच में आ गए कि देशों के तो रुपए खत्म हो, मतलब पैसे ही खत्म हो गए, खाना उनके पास खाना तक नहीं बचा, हथियार नहीं बचे। तो अमेरिका फिर सामने आया, अमेरिका बोला मुझसे लो, आप मुझसे खाना लो, मैं आप लोगों को पैसे दूंगा, खाना दूंगा, हथियार दूंगा, आप मुझसे लो, लेकिन बदले में मुझे क्या दो, मुझे आप दो गोल्ड। ऐसे कर करके, ऐसे करते करते 1944 तक, 1944 तक अमेरिका का दुनिया में सबसे ज्यादा सोने का भंडार इकट्ठा हो गया, अमेरिका का सोने का भंडार इकट्ठा हो गया। फिर क्या हुआ, 1944 के अंदर न्यू हेमरीज के अंदर, न्यू हेमरीज के अंदर यानी ब्रेटन वुड के अंदर, जो ब्रेटन वुड में आता है, वहां पर एक मीटिंग होती है। क्या होती है, एक मीटिंग बुलाई जाती है सभी देशों के द्वारा, और उस देशों, उन दे, उन उस मीटिंग में डिसाइड किया जाता है कि कौन सी करेंसी इस देश में, इस पूरी दुनिया में जो चलने वाली है, किस करेंसी को हम माने। तो अंकल सैम फिर आते हैं, अंकल सैम कहते हैं कि मैं, मुझसे बड़ा और कौन, क्योंकि मेरे पास सोने का भंडार है। ठीक है, सब देशों ने कहा, सब देशों ने, क्योंकि सब ये फाइनेंसर बन के आया था, सब देशों ने कहा जहां पर ना तोहफा कबूल करो, हम आपकी करेंसी कबूल करते हैं, ये तोहफा हम आपको देते हैं कि आपकी करेंसी को हम सर्वोपरि मानेंगे।
और सर्वोपरि मानेंगे और आपकी करेंसी को हम जो है हमारे जितने भी इंटरनेशनल जो बिजनेस है उसके अंदर हम इसको यूज करना शुरू करेंगे। तो ब्रिटेन के ब्रिटन वुड के 1944 के सम्मेलन में 1944 के सम्मेलन में हम कह सकते हैं कि क्या कह सकते हैं कि 1944 के अंदर डॉलर जो है डॉलर जो है वो वर्ल्ड करेंसी के रूप में सामने आया। क्लियर हुई ये बात? अब किस आधार पे डॉलर को करेंसी, पूरी वर्ल्ड की जो करेंसी बनाई गई वो ये आधार था, ये सोना, जिसने ये सोना 1944 से 1914 से इकट्ठा किया जा रहा था। ये पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा सोने के भंडार 1944 में अमेरिका के पास थे। इसने आधार माना डॉलर सोने को। इसने कहा कि आप मुझसे क्या करो, अब डॉलर ले जाओ मुझसे और आपके जो डॉलर के बदले जो सोना है, यानी इन्होंने कहा कि सोना और डॉलर इक्वल कर दिए। अब काफी सारे बच्चों को तो यही समझ नहीं आएगा कि ये डॉलर, ये करेंसी जो है वो बनती कैसे है, किस आधार पे करेंसी डिसाइड होती है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक, एक बहुत सिंपल वे में समझाने की कोशिश करता हूं। आपको पता है कि हम, हाँ, हमारे जो पुराने टाइम में हम बार्टर सिस्टम यूज किया करते थे। बार्टर सिस्टम क्या होता था कि आपको सपोज करो एक आइसक्रीम लेनी है, आप एक आइसक्रीम लेने जाते थे, तो जैसे मैंने किया हुआ है तो कि कुछ भी सामान लेने जाते थे थोड़ा बहुत, तो क्या होता था कि हम अनाज लेके चले जाते थे दुकान पे, ये अनाज हम उसको देते थे और वो उसके बदले हमें सामान दिया, सामान दे देता था। और इवन आज भी कुछ जगह पे चलता है कि कुछ अनाज के बदले, कुछ गेहूं के बदले वो चावल जो है आपस में बदल लेते हैं कि तुम, तुम्हें अगर तो गेहूं चाहिए तो तुम गेहूं ले लो और हमें चावल दे दो। तो ये आज की डेट में भी चलता है थोड़ा बहुत ही हमारे देश में ये सब चीज़ें चलती हैं। इवन जहां मैं रहता हूँ ये सब चीज़ें तो मैं देखता ही रहता हूँ। ऐसा हुआ, चलो फिर ठीक है। फिर क्या हुआ, अब सपोज करो कि आपको एक दो हजार रुपये की एक जींस पसंद आई। अब बार्टर सिस्टम चला हुआ है, दो हजार रुपये मैंने आपको एक बार समझाने के लिए बोला, इसकी वैल्यू जो है वो दो हजार है। और जो इसकी जो एक बोरी है, एक बोरी जो मतलब कि जिसके अंदर सौ किलो, सौ किलो जो गेहूं आता है, समझ लो उस सौ किलो गेहूं की कीमत जो है वो इस जींस के बराबर है। यानी इस जींस की जो दो हजार की है वो एक बोरी के बराबर है, जिसके अंदर क्या है, बोरी के बराबर है, जिसके अंदर क्या है, सौ किलो गेहूं है। क्लियर हुआ? ये आप क्या करोगे, आपको ये जीन्स लेनी है और आपने ये 100 किलो गेहूं जो है वो यहाँ पर आप लेके चले गए। अभी आप समझा रहा हूं मैं ये करेंसी कैसे डिसाइड होती है आपको एक बहुत सिंपल वे से, ताकि आप चीजें समझ पाओगे, यहां से सब चीजों का पता चलेगा कि करेंसी कैसे डिसाइड होती है। आप चले गए दुकान में और आपने क्या कहा कि आप एक काम करिए, एक बोरी लीजिए और ये जीन्स मुझे दे दीजिए। अब सपोज करो आपने एक बोरी उसे दी, सौ किलो की, सौ किलो उसमें अनाज था, और आपके अब क्या हुआ कि अब आपके रिश्तेदार आपके साथ चले जाते हैं, दोस्त आपके साथ चले जाते हैं, और इवन उस दुकान में बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं जिनको जीन्स चाहिए होती है। तो अगर वो ऐसे सौ किलो की बोरी लाद के लेके गए तो उसकी जो एक दुकान है वो तो भाई साहब अनाज से भर जाएगी, वो कपड़े कहाँ रखेगा। और अगर कल को हमारे देश को किसी दूसरे देश से अगर हथियार मंगाने हो, सब अभी हमने जैसे राफेल मंगाए हैं, राफेल मंगाए हैं, अगर उसके बदले हमें अनाज देना पड़ गया तो ये अनाज दूसरे देश में जाएगा, और दूसरे देश में जाने में इतना सारा अनाज हम भेजेंगे, सालों साल लग जाएँगे, बीस साल पंद्रह साल ऐसे खर्च हो जाएँगे सामान आने जाने में। तो भाई साहब ये सिस्टम तो चला नहीं, इन्होंने कहा ये तो नहीं चलेगा, इससे चीजें हो रही हैं डिले, इससे व्यापार नहीं हो पाएगा। तब चीज आई करेंसी। अब एक करेंसी आई, अब करेंसी ये चीज आई कि आप एक चीज करो, फॉर एग्जाम्पल कि मेरे पास एक गोदाम है, मतलब मेरे पास, मैं जो बोल रहा हूँ यानी अजय, ये जो एक मेरा जो है एक गोदाम है, अजय का एक गोदाम है, और इस गोदाम में मैं कहता हूँ सौ बोरी रखी हुई है। मैं एक दुकान के पास गया और मैंने दुकान वाले को बोला कि मेरे पास ना सौ बोरी रखी हुई है और मैं तुझको एक पर्ची दे देता हूँ, ऐसे पर्ची एक कागज का टुकड़ा दे देता हूँ और उसके ऊपर मैं लिख देता हूँ कि इतना इतने का सामान मेरे पास रखा हुआ है, ये जब चाहे तुम मुझसे इतने का सामान ले लियो और इसके बदले तुम मुझे सामान दे दे। जो आज के नोट आप देखते हो, जो भारत की जो करेंसी होती है उसके ऊपर क्या लिखा होता है, जो कि मैं धारक को, मैं धारक को इतने रुपए देने का वादा देता हूं, जो गांधी जी की फोटो लगी हुई होती है, rbi की जो स्टैंप rbi की जो साइन लगे साइन किए हुए होते हैं, गवर्नर के स्टैंप लगी हुई होती है, वो डिसाइड कैसे हुई होती है? वो डिसाइड इसलिए की जाती है कि भी भारत के पास फॉरेक्स कितना है, भारत के पास मतलब कि कह सकते हैं कि एसेट कितना रखा हुआ है, यानी कहें कि हमारे पास सामान कितना रखा हुआ है कि उसके आधार पर वो करेंसी डिसाइड होती है। ऐसे नहीं कि आप सपोज करो कि सपोज क्या मानो कि हमारे देश में जैसे करेंसी जो चली हुई है, आप 2000 का नोट देखो या 500 का नोट देखो या 20 रुपए का नोट देखते हो, 20 रुपए के नोट की आप एक बार जरा मसल के देखो जरा, वो जो चूर्ण में निकलते हैं ना उसकी उतनी घटिया मतलब क्वालिटी है उसकी देखने में, लेकिन उसकी वैल्यू कैसे वैल्यू कैसे डिसाइड हुई है? उसकी वैल्यू इस तरीके से डिसाइड की हुई है कि rbi के पास उस 20 रुपए का सामान जो है वो rbi के bank में रखा हुआ है, इसलिए वो 20 रुपए वहाँ पे चल रहा है। समझ में आ रही है? क्योंकि अरे 20 रुपए जो है वो यहाँ आप मार्केट में चले जाओ, लॉटरी की टिकट देखो, लॉटरी के टिकट इतने चमकदार चमकदार मिलेंगे, और इवन गांधी जी की फोटो के अलावा आप शाहरुख खान, सलमान खान, जिसकी चाहे की भी, जिस चाहे की भी, इवन आप अपने अपनी भी फोटो उस नोट पे लगा सकते हैं, इतने अच्छे अच्छे नोट्स आप छपवा सकते हैं, लेकिन आपकी उसके नोट की वैल्यू थोड़ा ना है। अरे प्रिंटिंग का खर्च ही तो निकलेगा, प्रिंटिंग का खर्च ही तो लगेगा, और कुछ तो थोड़ा ना लगेगा। वैल्यू जो है वो इस नोट की नहीं है, वैल्यू जो है वो जो rbi के जो पास जो है, जो एसेट रखा हुआ है, जो सामान रखा हुआ है, उसकी वैल्यू है। तो ये जो करेंसी है जो सोने के ऊपर इन्होंने डिसाइड की थी, जो डॉलर के ऊपर डिसाइड की, इनके पास इन्होंने डॉलर को माना क्यों? क्योंकि डॉलर जो अमेरिका के पास जा, पास जो सोना था, उन्होंने कहा इतने इतने जो डॉलर है वो उस सोने के बराबर है। उस टाइम जो है वो डॉलर 1944 में डॉलर जो है वो सोने के बराबर कर दिया था। क्लियर हुई? I hope so आप लोगों को ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। बहुत अच्छे से समझाने की मैंने कोशिश की है कि जितना भी rbi के पास एसेट होता है या फॉरेक्स होता है उतने ही नोट निकाले जाते हैं भारत के अंदर। और ब्रिटन वुड में यह सम्मेलन ने डिसाइड किया गया कि अब ब्रिटन वुड में सम्मेलन सम्मेलन में जब ये डिसाइड कर दिया कि एक डॉलर मतलब कि एक डॉलर जो है वो सोने के बराबर होगा, ठीक है, वो सोने के बराबर होगा। और उसी सम्मेलन में यह भी डिसाइड कर दिया गया कि भाई जो रुपया है उसके कंपेयर, मतलब कि जो रुपया है उसकी वैल्यू डॉलर के कंपैरिजन में कितनी होगी। अब ये थोड़ा है कि सर एक रुपया एक डॉलर क्यों नहीं कर दिया, अरे कैसे कर सकते हैं, डॉलर को जो पूरे वर्ल्ड की करेंसी बना रहे हैं तो रुपए की उसकी वैल्यू थोड़ा ना दे सकते हैं। तो यहाँ पर क्या किया गया, इसकी एक्सचेंज वैल्यू डिसाइड की गई।
रुपए की जो है वो एक्सचेंज वैल्यू डिसाइड की, एक्सचेंज इसकी रुपए की, रूबल की, यूरा, उस वक्त यूरो तो था नहीं, युआन, येन, जो भी जो जापानीज जापानीज की जो करेंसी है उन सब की जो है वहां पे उनकी वैल्यू डिसाइड की गई, यानी एक्सचेंज रेट यानी विनियमन दर जो है वहां पर वो डिसाइड की गई। फिर आए 1970, 1970 का टाइम आता है, 1970 में आते हैं भाई साहब निक्सन, जो प्रेसिडेंट होते हैं अमेरिका के। ये बाकी देश जाते हैं अमेरिका के पास, सारे के सारे देश जाते हैं, कहते हैं भाई साहब हमें हमारे देश में जो है इन्फ्लेशन बढ़ गया है, इन्फ्लेशन बढ़ गया है मतलब कि महंगाई बढ़ रही है, तो हम हम आपको डॉलर दे रहे हैं, हम आप हमको क्या दे दो, सोना दे दो, सोना दे दें। तो इसने निक्सन ने, जो प्रेसिडेंट है निक्सन ने कहा नहीं नहीं अब तो सोना सोना नहीं है, अब चलेगा तो इस इस पूरी दुनिया में जो चलेगा वो डॉलर ही चलेगा, इस मानना है तो मानो वरना मत मानो। तो पूरे दुनिया ने हाथ जोड़ दिए, ठीक है जनाब, जहापना तुसी ग्रेट हो, तोहफा कबूल करो, हम आपकी करेंसी मानते हैं। तो 1970 में अब कोई जो है अब डॉलर को ही वो मानने लगे, अब इसके बेस जो है वो सोना भी नहीं रहा, इनको डॉलर के अंदर ही वो व्यापार उन्होंने करना शुरू कर दिया। अब डॉलर जो बन गया पूरी वैश्विक करेंसी बन गया, पूरी ग्लोबल करेंसी बन गया, और अब अमेरिका के पास आ गई पावर, क्योंकि अब अमेरिका जिस पे चाहे उस पे सैंक्शन लगा सकता था। कहता है जिस देश पे चाहे, जैसे ईरान पे लगा रखे थे, टर्की पे लगा रखे हैं, अभी थोड़े टाइम जैसे अमेरिका चीन के अंदर लगे हुए हैं, वो इतने टैरिफ के ऊपर वो टैरिफ लगाए जा रहा है, लगाए जा रहे हैं, सैंक्शन लगाए जा रहे हैं, रशिया पे लगाए जा रहे हैं। तो रशिया और चीन तो वैसे भी ऑलरेडी इस चीज के लिए प्रताड़ित हैं कि अमेरिका जब चाहे सैंक्शन लगा देते हैं, क्योंकि ये कहते हैं कि इस देश को तुम्हारे साथ हम डॉलर के अंदर व्यापार नहीं करेंगे, डॉलर के अंदर व्यापार नहीं करेंगे तो तुम्हारी इकोनॉमिक ग्रो नहीं होगी, ग्रो ग्रो नहीं होगी तो वहां पर इकोनॉमिक ग्रो नहीं होगी तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, जो है वो देश वो बर्बाद हो जाएगा। यानी अमेरिका जिसको चाहे, जिस देश को चाहे वो बर्बाद कर सकता है, क्योंकि उसका जो डॉलर है पूरे वर्ल्ड में इतना चल रहा है। चीजें क्लियर हुई। तो अमेरिका जो इस चीज से कौन प्रताड़ित हो रखा है, इससे चीजें तो बहुत सारे देश प्रताड़ित हुए हैं, लेकिन जब से जब जो ये देश हैं रशिया और चाइना, इन्होंने क्या एक डिसाइड कर लिया, इन्होंने डिसाइड कर लिया, मैं भी जैसे मैंने बताया, इन्होंने क्या डिसाइड कर लिया, इन्होंने डिसाइड कर लिया कि हम आपका डी डॉलराइजेशन करेंगे, कि हमारे देश में हम, हम जो है वो चलाएंगे हमारी करेंसी। जैसे कि बताया ना 24% इन्होंने कहा कि हम एटलीस्ट इतना तो कर सकते हैं कि हमारे जो इंटरनेशनल लेवल है, यानी रशिया और जो चाइना के जो लेवल हैं, हम उसके जो ऊपर हमारी जो करेंसी है, जो लोकल करेंसी है, उसमें तो व्यापार कर लें कम से कम, डॉलर में तो ना करें, भले ही डॉलर में और बाकी देश कर रहे हैं, लेकिन हम तो ना करें। इन्होंने ये सब चीजें करने की कोशिश कर ली। चलो इतनी बात हुई। अब 2014 में इन्होंने क्या कर रखा है, एक एग्रीमेंट कर रखा है। 2014 में इन्होंने ये डी डॉलराइजेशन कैसे हुआ, 2014 में इन्होंने एक ऑलरेडी एक एग्रीमेंट कर लिया था। वो एग्रीमेंट क्या कर लिया था, इन्होंने कर लिया था करेंसी स्वैप, करेंसी स्वैप का एक एग्रीमेंट साइन कर रखा है, जिसके तहत ये जो है अपने देश के अंदर जो डॉलर का जो वर्चस्व है उसको खत्म करने के ऊपर लगे हुए हैं। तभी देखो 2019 2015 के अंदर जहाँ पर ये 90% करेंसी जो है वो डॉलर यूज किया करते थे व्यापार के अंदर, आज घटते घटते 2020 के अंदर वो 46% आ गई। यानी एक तरीके से करेंसी जो है वो डॉलर को ये खत्म करने पे लगे हुए हैं और ये दोनों प्रताड़ित हैं, इस चीज को अच्छे से समझते हैं। देखो आने वाले टाइम में ये दुनिया पे कैसे प्रभाव देखे, कैसे प्रभाव डालेगा, भारत इस चीज को कैसे देख, देखेगा, या फिर अमेरिका अब कौन से कदम उठाने वाला है, ये तो भाई साहब मजा आने वाली बात है और इस चीज को मैं जरूर कवर करूँगा। और ये जो चीज थी, इन सब चीजों को मैंने इस स्लाइड के अंदर रख रखा है, आप कोई जरूरत नहीं है आप लोगों को लिखने की, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। फॉरेन एक्सचेंज 90% जो है वो सब चीजें ये हैं यहाँ पर लिखी हुई है। जो इंटरनेशनल 185 जो है वो करेंसी यूज होती है, और ये कहाँ से पता चला, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन एक जो लिस्ट है, लिस्ट है जो यहाँ से आप इस चीज का पता लगा सकते हैं। और आप देख सकते हो कि 1970 के अंदर जो है वो निक्सन, जो प्रेसिडेंट निक्सन थे, उन्होंने कहा कि डॉलर को सेपरेट ही कर दिया गोल्ड से, और उसको का मानना है तो मानो, इसको ही मानो वरना मत मानो। और 1944 के अंदर जो है ब्रेटन वुड के अंदर जो है इस चीज को हस्ताक्षर हुए थे और वर्ल्ड यूएस डॉलर को जो है वो वर्ल्ड की करेंसी मान लिया गया था, और उसी टाइम एक्सचेंज रेट भी जो है वो डिसाइड किए गए थे। तो ये था आज की पूरी वीडियो का सार। पूरी ये वीडियो आप लोगों को इस वीडियो की जो है वो स्लाइड जो है इसको पीडीएफ के रूप में आप लोगों को टेलीग्राम में, टेलीग्राम के चैनल पर उपलब्ध मिल जाएँगी। उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया हुआ मिलेगा। ये वीडियो कैसी लगी सपोर्ट करो, आपको अच्छी लगी तो इसको प्यार करो यार, प्यार मतलब कि लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और लोगों के साथ शेयर करो अगर आपको इसमें कुछ इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। Thank you for watching this video. मिलते हैं बहुत जल्द अगली कुछ इंटरेस्टिंग कहानी के साथ।